मेरे प्यारे देशवासियो, हमें आधुनिक भारत बनाना है, हमें ट्रांसपेरेंट भारत बनाना है, हमें बहुत सी व्यवस्थाओं को भारत के एक कोने से दूसरे कोने तक समान रूप से पहुंचानी है, तो हमारी पुरानी आदतों को भी थोड़ा बदलना पड़ेगा। आज मैं एक ऐसे विषय पर स्पर्श करने चाहता हूँ जिस पर अगर आप मेरी मदद करें तो हम उस दिशा में सफलतापूर्वक आगे बढ़ सकते हैं। हम सबको मालूम है, हमें स्कूल में पढ़ाया जाता था कि एक ज़माना था जब सिक्के भी नहीं थे, नोटें भी नहीं थी, बार्टर सिस्टम हुआ करती थी कि आपको अगर सब्जी चाहिए तो बदले में इतने गेहूँ दे दो, आपको नमक चाहिए तो बदले में इतनी सब्जी दे दो। बार्टर सिस्टम से ही कारोबार चलता था। धीरे धीरे करके मुद्रा आने लगी, कॉइन आने लगे, सिक्के आने लगे, नोटें आने लगी। लेकिन अब वक्त बदल चुका है। पूरी दुनिया cashless society की तरफ आगे बढ़ रही है। इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजिकल व्यवस्था के द्वारा हम रुपये पा भी सकते हैं, रुपये दे भी सकते हैं, चीज़ खरीद भी सकते हैं, बिल चुकता भी कर सकते हैं। और इससे जेब में से कभी बटुए की चोरी होने का तो सवाल ही नहीं उठेगा। हिसाब रखने की भी चिंता नहीं रहेगी, ऑटोमेटिक हिसाब रहेगा। शुरुआत थोड़ी कठिन लगेगी, लेकिन एक बार आदत लगेगी तो ये व्यवस्था सरल हो जाएगी। और ये संभावना इसलिए है कि हमने इन दिनों जो प्रधानमंत्री जनधन योजना का अभियान चलाया, देश के करीबकरीब सभी परिवारों के बैंक खाते खुल गए। दूसरी तरफ आधार नंबर भी मिल गया और मोबाइल तो करीबकरीब हिंदुस्तान के हर हिंदुस्तानी के हाथ में पहुँच गया है। तो जनधन, आधार और मोबाइल, जैम, जे ए एम, इसका तालमेल करते हुए हम इस cashless society की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। आपने देखा होगा कि जनधन अकाउंट के साथ रुपे कार्ड दिया गया है। आने वाले दिनों में ये कार्ड क्रेडिट और डेबिट दोनों की दृष्टि से काम आने वाला है। और आजकल तो एक बहुत छोटा सा इंस्ट्रूमेंट भी आ गया है जिसको कहते हैं point of sale, P O S, POS. उसकी मदद से आप अपना आधार नंबर हो, रुपे कार्ड हो, आप किसी को भी पैसा चुकता करना है तो उससे दे सकते हैं। जेब में से रुपये निकालने की, गिनने की ज़रूरत ही नहीं है, साथ लेके घूमने की ज़रूरत नहीं है। भारत सरकार ने जो कुछ इनिशिएटिव लिए हैं उसमें एक पॉस के द्वारा पेमेंट कैसे हो, पैसे कैसे लिए जाएँ। दूसरा काम हमने शुरू किया है bank on mobile, universal payment interface banking transaction, UPI, तरीके को बदल कर रख देगा।
आपके मोबाइल फ़ोन के द्वारा मनी ट्रांजैक्शन करना बहुत ही आसान हो जाएगा। और खुशी की बात है कि एनपीसीआई और बैंक इस प्लेटफॉर्म को मोबाइल ऐप के ज़रिए लॉन्च करने के लिए काम कर रहे हैं। और अगर ये हुआ तो शायद आपको रुपे कार्ड के भी साथ रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देश में करीबकरीब सवा लाख बैंकिंग कॉरेस्पोंडेंट्स के रूप में नौजवानों को भर्ती किया गया है। एक प्रकार से बैंक आपके द्वार पर उस दिशा में काम किया है। पोस्ट ऑफिस को भी बैंकिंग सेवाओं के लिए सज्ज कर दिया गया है। इन व्यवस्थाओं का अगर हम उपयोग करना सीख लेंगे और आदत डालेंगे तो फिर हमें ये करेंसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, नोटों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पैसों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कारोबार अपने आप चलेगा और उसके कारण एक transparency आएगी। दो नंबरी कारोबार बंद हो जाएँगे, काले धन का तो प्रभाव ही कम होता जाएगा। तो मैं देशवासियों से आग्रह करता हूँ कि हम शुरू तो करें। देखिए, एक बार शुरू करेंगे तो बहुत सरलता से हम आगे बढ़ेंगे। आज से 20 साल पहले किसने सोचा था कि इतने सारे मोबाइल अपने हर हाथ में आएँगे। धीरे धीरे आदत हो गई, अब तो उसके बिना रह नहीं सकते। हो सकता है ये cashless society भी वैसा ही रूप धारण कर ले, लेकिन कम समय में होगा तो ज़्यादा अच्छा होगा।